हेलो दोस्तों, मैं सचिन कुमार स्वागत करता हूं आपका smile maker पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे। ठीक है दोस्तों, आज हम जो कॉन्सेप्ट लेंगे, कॉन्सेप्ट नंबर होगा फोर्थ। ठीक है, जिसमें हम सीखेंगे यानी कि जब क्षेत्रफल और आयतन किस प्रकार से वृद्धि करे तो हमें किस प्रकार से क्वेश्चन की अप्रोच लगा के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, इसमें हो सकता है आपको क्या दिया जाए, एक चीज़ बढ़ाई जाए यानी कि लेंथ अगर लंबाई बढ़ाई जाए तो चौड़ाई क्या करेगा, कम करेगा कुछ प्रतिशत। तो हमें कौन सा रूल फॉलो करना है वो देखेंगे। हमें इन प्रश्नों को भी सॉल्व करने के लिए वही मेथड चाहिए, यानी कि सक्सेसिव जो हमने मेथड कल सीखा था। ठीक है, जिसमें हमने देखा था रेट यानी कि x प्लस माइनस के प्लस माइनस के x इंटू वाई बटे सौ। ठीक है, उसी मेथड से हम इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। ठीक है, तो देखते हैं किस प्रकार से इस क्वेश्चन के द्वारा समझते हैं। देखो, एक आयत की लंबाई पाँच प्रतिशत बढ़ाई गई जबकि चौड़ाई दस प्रतिशत बढ़ाई गई, इस प्रकार उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, ये सवाल में पूछ रहा है। किस प्रकार से करते हैं देखते हैं। देखो दोस्तों, भाई इसमें मेथड कौन सा लगाना है हमें, वही सक्सेसिव यानी कि x प्लस माइनस के y प्लस माइनस कितना x y upon hundred. Clear है सभी को, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। x कितना है फाइव प्रतिशत प्लस वृद्धि है तो बस प्लस रखेंगे तो कितना दस प्रतिशत, और ये प्लस माइनस माइनस की तो कोई ज़रूरत ही नहीं क्योंकि कहीं घट नहीं रही है, बढ़ी बढ़ रही है, तो यानी कि पाँच गुना दस बटे क्या कर देंगे सौ, एक जीरो कैंसिल, दो, ये दो चले जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह। ठीक है, तो कितना पंद्रह, और ये हो जाएगा प्लस के वन बाई टू, और इसको हम क्या लिख सकते हैं पंद्रह सही एक बटे दो प्रतिशत क्या होगी वृद्धि। राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा अच्छे से। एक और क्वेश्चन पढ़ते हैं, तीन क्वेश्चन लेंगे हम इसमें, एक ये हो चुका है, दो और देखेंगे जिससे आपको पूरा मेथड समझ में आ जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन को किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। इसमें हमने क्या लिया है, एक वृद्धि है और एक कमी है। ठीक है, इस क्वेश्चन को देखेंगे किस प्रकार से सॉल्व करते हैं, देखते हैं। देखो, एक आयताकार खेत की लंबाई 20 प्रतिशत बढ़ाई गई जबकि चौड़ाई 10 प्रतिशत घटा दी गई, उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ। ठीक है, ये हमें सवाल में पूछ रखा है। किस प्रकार से करेंगे भाई, हमारा मेथड यानी कि x प्लस माइनस के y प्लस माइनस के x y अपॉन हंड्रेड कर देंगे। क्लियर है। अब यहाँ मान रख देंगे, जो चीज़ जो हमें दे रखी है उसकी वैल्यू उसमें रख देंगे। तो 20 प्रतिशत बढ़ाई गई यानी कि प्लस दस प्रतिशत घटाई गई माइनस के दस, और अब क्या हुआ, यानी कि घटा दी गई तो क्या होगा, यानी कि यहाँ पे प्लस रखेंगे अगर हम तो कितना आएगा, यानी कि भाई बीस प्रतिशत गुना माइनस के दस प्रतिशत। क्लियर है, यहाँ पे बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो चुकी है, माइनस के दो के गुना ये कितना हो जाएगा दस, और यहाँ पे माइनस के दो तो कितना आ जाएगा आठ प्रतिशत। क्या हुई है आठ प्रतिशत की वृद्धि, क्योंकि प्लस है यहाँ पे, कोई प्लस का चिन्ह, अगर माइनस होता तो क्या होती, कमी होती। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो देखा हमने किस प्रकार से क्वेश्चन किया है। देखते हैं एक और क्वेश्चन, फिर हम वीडियो को समाप्ति करेंगे। तो देखते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन को किस प्रकार से करेंगे, क्या अप्रोच लगाएंगे क्वेश्चन को करने में। देखो, किसी आयत की लंबाई 50 प्रतिशत बढ़ाई जाए और उसकी चौड़ाई पी प्रतिशत घटाई जाए ताकि क्षेत्रफल उतना ही रहे, तो P बराबर क्या होगा। SSC CGL 2009 में क्वेश्चन पूछा गया। ठीक है, ऑप्शन दिए गए, देखो क्या अप्रोच लगानी है हमें वो देखते हैं। हमारे पास पचास प्रतिशत है, पचास प्रतिशत बढ़ाई गई, क्या बढ़ा रहे लंबाई, ठीक है, इतनी बढ़ाई जाए तो कितना होगा भाई। मान लीजिए अगर एक बात मानो आप, कोई चीज पचास प्रतिशत बढ़ा रहे हैं, ठीक है, और क्या बोल रहे हैं सवाल में कंडीशन भी दी गई कि क्षेत्रफल हमें बराबर रखना है, तो क्या जितनी बढ़ाई उतनी हमें घटानी पड़ेगी, इतना तो क्लियर है, समझ में आया। तो बस यही कॉन्सेप्ट हमें लगाना है इस क्वेश्चन को। जब भी आप इस प्रकार के क्वेश्चन करेंगे, यानी कि किसी चीज़ को बढ़ाया जाए और दूसरी चीज़ को कम किया जाए, तो आपको क्या अप्रोच लगानी है वो देखते हैं। हमारे पास पचास प्रतिशत है, इसकी फ्रैक्शन है वन अपॉइंट टू, यानी कि बढ़ाई गई, यानी कि दो थी, इसकी मूल वैल्यू कितनी हो चुकी है अब तीन। अब क्षेत्रफल क्या रखना है हमें, बराबर रखना है, यहाँ तक क्लियर है। तो कितना कम करना चाहिए, तो कितना कम करना चाहिए, एक कम करेंगे ताकि दो बन जाएगा, क्लियर है, दो बन जाएगा, इक्वल हो जाएगा। और किस पे कम करेंगे, इस तीन पे, क्योंकि बड़ा कौन सा है, तीन ही तो बड़ा है, और ये तीन, और प्रतिशत में वैल्यू निकालनी है तो क्या हंड्रेड से गुना, राइट आंसर होगा यानी कि तैतीस सही वन अपॉइंट थ्री प्रतिशत, ऑप्शन थर्ड हमारा। तो देखा हमने किस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व किया। दोस्तों आपको इसी प्रकार से हर क्वेश्चन को सॉल्व करना है, कोई और मेथड अगर आपको इससे अच्छा मेथड लगे तो आप उससे भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर उम्मीद यही है कि मैं आपके लिए कॉन्सेप्ट लेके आ रहा हूँ जो वो बिल्कुल यूनिक है, यानी कि बिल्कुल अलग है, थोड़ा हटके है, ठीक है, जो आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में थोड़ी और ज़्यादा समय की बचत करके देगा, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ, तो बने रहे हमारे चैनल के साथ। और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो से कुछ ना कुछ फ़ायदा उठा सके। तो थैंक यू दोस्तों।